हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा छः लर्निंग आउटकम आधारित लर्निंग गैप सामग्री। ठीक है, तो खंड है अपना शाह और विषय अपना संस्कृत है, वर्ष तो आपको दिया ही गया है। तो आगे चलेंगे अपन वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए यहाँ पर पेज नंबर पचासी से स्टार्ट होता है अपना वर्कशीट, तो लास्ट तक चलेंगे अपन। तो पहले अपन देख लेते हैं, इसके बाद मैं आपको लास्ट का पेज दिखा दूंगा। तो देखिए अपना यहाँ से पुष्पाणा नामी एंड फलाना नामानी, तो अपन को पुष्पों के नाम और फलों के नाम को संधि विच्छेद करके लिखना है। उदाहरण के लिए भाषा अध्ययन के लिए आपको
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class six to twelfth, IIT, JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल whatsapp कीजिए और अपने सभी Doubt को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में
दिया गया है कमलम, तो कमल का इन्होंने बताया है कि आपको ऐसे संधि विच्छेद करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर फल का दिया गया है अमृत फलम यानी कि अमरूद, तो अमृत फल का भी इन्होंने संधि विच्छेद करके बताया है। तो यहाँ पर देखिए एक आम का भी इन्होंने संधि विच्छेद किया है। तो अपन यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो अपना देखिए संधि विच्छेद है कंद पुष्पम यानी कि गेंदा, तो ये देखिए संधि विच्छेद मैंने पूरा का पूरा किया हुआ है, पूरा हंड्रेड परसेंट सही है। आप देख लीजिए, आराम से वीडियो को रोक कर लिख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, और समझ में नहीं आता है तो वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर है चंपकम यानी कि चंपा, तो ये चंपकम का लिखा हुआ है संधि विच्छेद। और यहाँ पर देखिए कदली फलम यानी कि केला, तो ये केला का संधि विच्छेद मैंने किया हुआ है। यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, तो यहाँ पर ए बड़ी ई बनी हुई है। ठीक है, तो ये भी आपको साफ साफ दिख गई है। इसके बाद देखिए पटसम यानी कि गुलाब, पटसम यानी कि गुलाब, तो ये देखिए गुलाब की दी गई है, तो ये गुलाब का है। इसके बाद ये द्राक्षा यानी कि अंगूर, तो ये अंगूर का है। तो यहाँ पर अपन ने ये कंप्लीट कर लिया, अपन आगे चलेंगे। तो देखिए पेज नंबर छियासी है अपना, आगे चलते हैं अपन। <clears throat> इसके बाद अपना स्टार्ट होता है पक्षिणा नामानी एंड पशुना नामानी, पक्षियों के नाम और पशुओं के नाम। तो इनका भी आपको संधि विच्छेद करना है। जैसे उल्लू का तो उल्लू, एंड अजा माना बकरी, तो अजा का ये दिया गया है आ प्लस जा प्लस आ। इसके बाद देखिए का कहा यानी कि कौवा, और अश्वा यानी कि घोड़ा। इसके बाद सुस्का एंड गजा, इनका अपन को करना है। तो इनका देखिए मैंने करके बताया हुआ है, सुस्का का है, एक गजा का है, ठीक है। इसके बाद मयूरा यानी कि मोर एंड धेनु यानी कि गाय, तो ये मयूरा का संधि विच्छेद है और यहाँ पर धेनु का संधि विच्छेद है, ठीक है। तो पेज नंबर है 87 भी कंप्लीट हो गया। आगे चलेंगे अपन। वस्तुना नामानी यानी कि वस्तुओं के नाम। पहली है पुस्तकम, पुस्तक का संधि विच्छेद दिया गया है। पहली है घटिका यानी कि घड़ी, तो ये घड़ी का संधि विच्छेद दिया गया है। फिर अगला है चषका यानी कि गिलास, तो गिलास का अपन को करना है, तो मैंने ये लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद द्विचक्रिका यानी कि साइकिल, तो ये साइकिल का दिया हुआ है, आप देख लीजिए, ठीक है। आगे चलेंगे अपन, तो यहाँ पर देखिए अपन ने पेज नंबर 88, पेज नंबर 88 तक कंप्लीट कर लिया। अब पेज नंबर 89 से यानी कि नवासी से अगली वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।